हरिओम। ओम मन सामर्थ्यदाता श्री अनिरुद्धाय नमः। मैं सावलीवीरा दिनेश सिंह राणे, डोंबिवली ईस्ट उपासना केंद्र। आज जो अनुभव कथन करने वाली हूँ वो करुणा की दूसरी लाट का अनुभव है। मेरे पति दिनेश सिंह राणे लोकसत्ता समाचार पत्र में कार्यरत है। समाचार पत्र में कार्यरत होने की वजह से उन्हें ऑफिस जाना अनिवार्य था। एक दिन उनको अचानक से सुगंध आना बंद हो गया। उसी दिन शाम को वो डॉक्टर के पास गए, तब उनको बुखार भी था। डॉक्टर ने उनको दो दिन की दवाई दी थी और बताया था दो दिन में आपको ठीक नहीं लगा तो आपको कोविड टेस्ट करनी पड़ेगी। उसी दिन शाम को मुझे अचानक से बुखार हुआ। बुखार की वजह से मैं दो कदम चल भी नहीं पा रही थी। उसी दिन फिर मैं अकेली डॉक्टर के पास चली गई। डॉक्टर ने मुझे देखते ही कहा, आप और आपके पति दोनों को भी फीवर है, आप दोनों कोविड टेस्ट करवा लीजिए। दूसरे दिन सुबह हम उठ के कोविड टेस्ट करने गए। केडीएमसी हॉस्पिटल में मेट्रोपोलिस का लैब था, वहाँ पे हम दोनों ने टेस्ट करवा ली। रिपोर्ट में मेरा वॉल्यूम ज़्यादा था। डॉक्टर के पास गए। डॉक्टर ने हमें ब्लड टेस्ट करने के लिए कहा और स्कैनिंग करने के लिए कहा। ब्लड टेस्ट तो हो गया, स्कैनिंग अपॉइंटमेंट देख रहे थे, बट डोंबिवली में कहाँ पे भी स्कैनिंग सेंटर उपलब्ध नहीं था। हम घर पे आए, करीबन एक बज गया था। दिनेश सिंह ने मुझे मेरी दवाइयाँ दी। मैं Bapu का नाम जप रही थी, एक एक गोली Bapu का नाम लेते लेते रोते रोते खा रही थी। फिर मैंने दिनेश सिंह को बोला, मुझे बहुत ही डर लग रहा है, आप दादा को कॉल कीजिए। दिने उस टाइम दिनेश सिंह पडेलकर कॉल ले रहे थे। डॉक्टर पडेलकर का कॉल बिजी आ रहा था। मुझे कुछ समझ में नहीं आ रहा था। मैं परेशान हो गई थी और डर भी रही थी। तो मेरे दूसरे फ़ोन पे सुचित दादा का कॉल आया। कुछ समझ में नहीं आ रहा था क्या, दोनों भी हम निशब्द थे। दादा सामने से बोल रहे थे कि क्या हुआ है। दिनेश सिंह ने बताया हम दोनों को कोरोना हुआ है। दादा बोले कुछ नहीं होगा, डरो मत, डॉक्टर ने जो दवाई दी है वो चालू रखो और हनुमान चालीसा, Aniruddha चालीसा, राम रक्षा, इनका दिन में तीन बार हर रोज़ पठन करो। फिर हम दोनों पठन कर रहे थे और उसी टाइम दादा ने मेरे साथ भी बात की। दादा ने मुझे कहा डरो मत, कुछ नहीं होगा, Bapu है। उस टाइम से मैं पूरी तरह से निश्चिंत हो गई। आँखों में से जो आंसू बह रहे थे वो पूरे आनंद के आंसू थे। कुछ समझ में नहीं आ रहा था। मेरे Bapu का पूरा मतलब मेरे Bapu ने मेरा पूरा भार ले लिया था। फिर हमें स्कैनिंग का डेट मिल गया। दूसरे दिन हमारा स्कैनिंग था। उसी दिन रात को सपने एक सपना गिरा। सपने में डॉक्टर के रूप में एक आदमी और साथ में एक मेरी नानी की तरह दिखने वाली नानी ही थी। वो डॉक्टर जो थे उन्होंने जैसे हम लोग हार्ट का ऑपरेशन कर मतलब डॉक्टर जैसे हार्ट का ऑपरेशन करते हैं उसी तरह उन्होंने मेरा पूरा सीना ओपन किया था। और जैसे इमारत में ईंट लगाई जाती है, वैसे वो मेरे सीने में से कुछ निकाल रहे थे, साफ़ कर रहे थे और मेरे सीने में फिर से फिक्स कर रहे थे। मुझे कुछ पता नहीं चल रहा था। मैंने उनको पूछा क्या हो रहा है, क्या कर रहे हो? उन्होंने इशारे से बताया शांत बैठो। फिर मैंने फिर से थोड़ी देर बाद पूछा आप क्या कर रहे हो, मुझे कुछ समझ में नहीं आ रहा है। तो नानी जो थी मोटी आई थी, उन्होंने बोला कुछ नहीं होगा, डरो मत। ऐसे करते करते उन दोनों का कार्य चालू था, मुझे कुछ समझ में नहीं आ रहा था। मैं उनको बोली कि मुझे, मैं सो रही हूँ, आपको जो करना है वो कर लीजिए। सुबह उठी तो पता चला मेरे सामने खाली और रात का सपना दिख रहा था, बाकी कुछ मुझे सप-, समझ में नहीं आ रहा था। फिर हम स्कैनिंग करने गए, रिपोर्ट आया। रिपोर्ट में तो क्या बताऊँ, रिपोर्ट में तो पूरा रिपोर्ट नील था। कुछ समझ, मतलब Bapu ने इतना कर दिया था कि रिपोर्ट में कुछ आने का चांस ही नहीं था। मुझे तो पता था कि रिपोर्ट नील ही आने वाला है। रात को ही Bapu ने जो करना था वो कर दिया था। मेरे Bapu ने मेरे रात, रात में मेरे सपने में आके मेरे अंदर का सारा जो लंग्स था वो पूरा साफ करके नील किया था, इसलिए मेरा स्कैनिंग रिपोर्ट ज़ीरो आया था। हरिओम श्री राम अंबज्ञ नाथ संवित नाथ संवित नाथ संवित।